दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती से B.Ed को बाहर करने के लिए उत्तर प्रदेश में लगी याचिका पर हुई सुनवाई के बारे में। साथ ही अगर बात की जाए AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर 5000 सीटों को लेकर, तो वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले आप सभी को रियल ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आप जानते हैं कि प्राथमिक से B.Ed को बाहर करने के लिए बहुत सारी याचिकाएं लगी हुई हैं, उत्तर प्रदेश के अंदर भी लगी हैं, अलग-अलग राज्यों में भी लगी हैं और सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी लगी हैं। सुप्रीम कोर्ट में अगली जो सुनवाई आपको देखने के लिए मिलेगी वो यहाँ पे आप जानते हैं सुनवाई होने वाली है आप सभी के लिए बारह अक्टूबर, 12 अक्टूबर 2022 को। लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर प्रतीक मिश्रा ने एक याचिका को दाखिल किया था, जहाँ पे B.Ed वाले छात्रों को बाहर करने के लिए साथ-साथ यूपी टीईटी के परिणाम को रद्द करने की मांग की गई थी। उसी के संबंध में आज एक सुनवाई हुई, जिसके बारे में जानकारी आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगी। इस मामले की सुनवाई 14 सितंबर 2022 को कोर्ट नंबर अगर बात की जाए तो 33 में सीरियल नंबर 13वें नंबर पे लिस्टेड था। अब ये तो बात हो जाती है कि आज की तारीख में इसकी सुनवाई थी, सुनवाई में क्या हुआ और सुनवाई के बाद क्या हुआ, तो यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाएगा कि सुनवाई के बाद क्या हुआ। 15/12/2022 नीचे आप सभी के सामने तारीख देखने के लिए मिल जाती है 16 फरवरी 2022 को डेट फिक्स कर दी गई है 26 सितंबर 2022 को, मतलब कि 12 दिनों के बाद इसकी जो अगली सुनवाई की तारीख है वो लगा दी गई है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि B.Ed के अधिवक्ताओं के माध्यम से जो भी यहाँ पे मौजूद थे उनकी तरफ से एक बार फिर से उलटफेर करते हुए अपनी मांग की गई कि जो यहाँ पे B.Ed वाले छात्र और इसके अलावा यूपी टीईटी के ऊपर स्टे लगाया गया है उसको हटा दिया जाए, जिससे कि यहाँ पे यूपी टीईटी के प्रमाण पत्र जारी हो सकें। इसके संबंध में जजेस के माध्यम से जानने का प्रयास हुआ कि ये जो मामला सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है क्या वहाँ पे कोई अंतिम फैसला हो चुका है, तो यहाँ पे जानकारी उनके माध्यम से दी गई कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर अभी कोई अंतिम फैसला नहीं हुआ है, क्योंकि वहाँ पे जो अगली तारीख है 12 अक्टूबर 2022 की लगा दी गई है। तो जजेस ने इस बात को सुनते हुए एक बार फिर से B.Ed वाले छात्रों को कोई यहाँ पे राहत तो नहीं दी, लेकिन उन्होंने पूरा प्रयास किया कि इस बार यहाँ से B.Ed वाले छात्रों को राहत मिल जाए। लेकिन आप जानते हैं कि कोर्ट तो डिपेंड करती है ऑर्डर्स के ऊपर। फिर उन्होंने इस मुद्दे को लेकर जो अगली तारीख है वो 26 सितंबर 2022 की लगा दी है। अब क्या 26 को कुछ होगा भी या फिर अगली तारीख मिलेगी, ये तो आप भी जानते हैं, क्योंकि अभी तक मामला सुप्रीम कोर्ट में भी लंबित है, हर जगह पे सिर्फ सुनवाइयाँ चल रही हैं और जो भी अपडेट है आपको इस चैनल के माध्यम से दी जा रही है। बात कर लेते हैं AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर। AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर 5000 सीटें जुड़वाने के लिए अभ्यर्थी तमाम प्रयास कर रहे हैं। कल आप सभी को मैंने जानकारी दी थी, शिक्षा निदेशक के छात्रों के माध्यम से धरना प्रदर्शन करके मांग की गई थी। अब अभ्यर्थियों के माध्यम से एक बार फिर से निदेशक के साथ साथ अगर बात की जाए बेसिक शिक्षा मंत्री जी से यहाँ से मुलाकात करके इसके अलावा दबाव बनाकर 5000 सीटों पर नई चयन सूची जारी करने की जो मांग है वो की जा रही है। आप जानते हैं अठारह सौ चौरानवे पदों भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था, लेकिन प्रदेश के अंदर एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती की इससे ज़्यादा बड़ी संख्या में पद खाली हैं। उसी के आधार पर दो साल बाद जब ये भर्ती पूरी हो रही है तो और भी पद यहाँ से खाली हो गए होंगे, उसके अंदर सीटें जोड़कर भर्ती कराए जाने की मांग की जा रही है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या पाँच हज़ार सीटों पर मेरिट लिस्ट जारी होगी? इसके बारे में अधिकारियों के माध्यम से खुलकर कोई जानकारी नहीं दी गई है। सिर्फ छात्रों को आश्वासन दिए गए, लेकिन वो आश्वासन आप जानते हैं कि जब तक ज़मीनी स्तर पर ना आ जाएं तब तक इंतज़ार करना पड़ेगा। आज भी अभ्यर्थियों के माध्यम से तमाम अधिकारियों से मुलाकात करके एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती में पाँच हज़ार सीटें किए जाने की मांग की गई है। जो भी अपडेट होगी डिटेल वीडियो आप सभी को देर शाम तक बनाकर दे दिया जाएगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब।